हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। ये खासकर उन लोगों के लिए है जो लोग प्राइवेट जॉब करते हैं या किसी फर्म के माध्यम से या किसी आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से विभिन्न कार्यालयों में या अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में या फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं। तो ये आज का वीडियो उन लोगों के लिए ही है, है ना। तो आज मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़रूरी एक बात बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों का EPF है ना, और अगर आप लोगों का EPF और insurance, insurance means ESIC, ESIC employee state insurance corporation, अगर आपका EPF और इंश्योरेंस कंपनी काट रही है या आपका आउटसोर्सिंग एजेंसी काट रही है, तो आप सबसे पहले कंपनी से या आउटसोर्सिंग एजेंसी से अपना यूएएन नंबर व ESIC का कार्ड, यानी जिसको ई पहचान पत्र भी कहा जाता है, जरूर प्राप्त कर लें। क्योंकि कंपनी आपका जो बेनिफिट है वो आपको तभी दिला पाएगी जब आपके पास यूएएन या ESIC card आपके पास हो। ESIC card के BENIFITS बहुत सारे हैं, बहुत सारे ESIC के जो हॉस्पिटल्स हैं वो इस समय आप कैशलेस आपका इलाज भी कर रहे हैं, इवन डिस्पेंसरी में से दवाइयां भी मुफ्त मिल रही हैं। तो सबसे पहले आप लोग अपना यूएएन अपनी फर्म में जाके या कंपनी में जाके आप अपना यूएएन पता करें। साथ ही साथ आप यूएएन पता करने के साथ साथ आप अपना यूएएन के अंदर अपना KYC जरूर करवा, करवा लें। KYC अब ऑनलाइन हो गई है। जब आपको यूएएन नंबर मिल जाएगा तो आप किसी भी साइबर कैफे में या अपने घर बैठे अपने मोबाइल से या अपने लैपटॉप से, कंप्यूटर से आप खुद अपनी KYC कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो ईपीएफओ की ऑफिशियल वेबसाइट है, या अगर आपको ये भी नहीं पता तो आप सिंपल, बहुत सिंपल फंडा है, आप क्या कर सकते हैं, गूगल में एक्टिवेट यूएएन, क्या करेंगे, एक्टिवेट यूएएन आप सर्च करिएगा तो आपको उसके अंदर वेबसाइट खुल जाएगी। सबसे पहले यूनिफाइड पोर्टल मिल जाएगा, उसके अंदर आप उसको कर सकते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा, जब आप अपना उसके अंदर पैन नंबर, आधार तो खैर पहले से ही होगा, पैन नंबर, बैंक की डिटेल है ना, और अपना नॉमिनी जरूर आप उसमें डाल दें, नॉमिनी का फोटो उसमें लगेगा और वहां पर नॉमिनेशन का पूरा डिटेल करके उसका एक प्रमाण पत्र जरूर प्राप्त कर लें। और ये आपका बेनिफिट होगा कब, जब आपको क्लेम करना पड़ेगा। नहीं तो क्लेम करते समय आप, मतलब इतने कागज मांगे जाएंगे, इतने कागज मांगे जाएंगे, आपको लगेगा तो क्लेम ही करना बेकार है। तो आप सबसे पहले आप क्या करिए, ई नॉमिनेशन जरूर करा लें ईपीएफओ की वेबसाइट में जाके। दूसरा, अब बात आती है ESIC की। ESIC क्या है, यहां पर देखिए, ये भी एक केंद्र की ही योजना है, जिसमें क्या है कि जो हमारे श्रमिक हैं, जो हमारे वर्कर्स हैं, वो जिनकी सैलरी इक्कीस हज़ार से कम है, उन सभी को ESIC का लाभ इस समय दिया जा रहा है। तो इसका लाभ सरकार तो दे रही है, आप इसका लाभ तभी उठा पाएंगे जब आपके पास ESIC का कार्ड होगा। बिना ESIC के कार्ड के आप किसी भी हॉस्पिटल से या किसी भी डिस्पेंसरी से अपना इसका कोई भी बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। हो आपका ESIC का पैसा आपकी सैलरी से कट रहा है और ESIC डिपार्टमेंट में आपका पैसा जमा भी हो रहा होगा, लेकिन आपको उसका बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। तो बेनिफिट लेने के लिए आज ही, है ना, तुरंत आप अपना एम्प्लॉयर को संपर्क करिए, आप जिस एजेंसी के माध्यम से आप उनको संपर्क करिए, आप अपना एक फैमिली फोटोग्राफ यानी ग्रुप फोटो, ठीक है, एक ग्रुप फोटो जरूर वहां पर ले जाएं। जैसे मैं अभी दिखा देता हूं आपको, एक ग्रुप फोटो वहां पर ले जाएं और वो ग्रुप फोटो क्या होगा कि आपका कार्ड के साथ, ESIC card के साथ वहां पर संलग्न होके उसमें संस्था की मुहर लगेगी और आपको ESIC card दिया जाएगा ओरिजिनल। और जब भी आप इसका बेनिफिट ले पाएं, ये ग्रुप फोटो है, इस तरीके से आप एक ग्रुप फोटो जरूर खिंचवा के उसमें आप अपने एम्प्लॉयर को या जिस एजेंसी, एजेंसी के माध्यम से आप लोग काम कर रहे हैं वहां पर तुरंत हासिल कर लें। और ये सब अब पेपरलेस भी होने वाला है और कैशलेस भी। बहुत सारे हॉस्पिटल जो ESIC के आ, साथ काम कर रहे हैं या ESIC कवर्ड हैं, वहां पर आपको मुफ्त इलाज भी मिल रहा है और साथ ही साथ दवाइयां भी मिल रही हैं। जहां पर ESIC की सुविधा नहीं हो पा रही है वहां पर आप क्या कर सकते हैं कि अपना इलाज करा सकते हैं और अपने बिल, है ना, अपने बिल आप संबंधित जो डिस्पेंसरी है या ESIC है संस्था के माध्यम से जरूर भिजवा लें, आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। तो आज ही, है ना, बिना देरी के आप अपना UAN और ESIC ये दोनों नंबर प्राप्त कर लें और इनका KYC enomination जरूर करवा लें। Thank you.